तो इस दुनिया में आप जायज़ा लें, कहते हैं बहत्तर हूरों पे एतराज़ है। इस दुनिया में कभी कभी एक इंसान एक दिन में बहत्तर नहीं सौ सौ औरतों से मिलना चाहता है। वो आप देखिए दुनिया दुनिया वालों ने पूरी मार्केट कैसे बनाई हुई है। सुबह उठता है, किसी होटल में चाय पीने जाता है, सोचता है वहां भी कोई औरत आए उसको चाय पिलाए। फ्लाइट में सफर करेगा वहां भी सोचेगा कोई औरत आए। दुकान में कपड़े खरीदने जाएगा वहां भी सोचेगा कोई औरत सेल करे। कहीं पार्क में जाएगा वहां भी उसको औरत चाहिए। यानी दिन भर में सौ सौ औरतों का दीदार करना चाहता है। जहां चाहता है सोचता औरत ही आए। सिर्फ अपनी नजर की तस्कीन के लिए, अपनी दिल की तस्कीन के लिए कदम कदम पर उसे औरत चाहिए। और अगर जन्नत में अल्लाह ताला कहता है कि हलाल तरीके से तुमके लिए, तुम्हारे लिए बहत्तर हो, हो रहे हैं तो तुम्हें एतराज है। और इस दुनिया तो हर चौराहे पे तुम औरत को खड़ा करके रखे हो मर्दों के लिए, जिनसे उनका कोई ताल्लुक नहीं, वो उनकी बीवियां नहीं है। दूसरों की माओ बहनों को आप सबके लिए ऐसे खड़ा करके रखे हो कि आदमी हाँ, सुबह से शाम तक आप जो है औरतों का दीदार करो, हर जगह तुम्हें औरत चाहिए।
सही बात है, कोई अपनी माँ बहनों के लिए नहीं पसंद करेगा ऐसा। जी, नहीं पसंद करेगा। जी।
इस दुनिया में सुबह जागने से लेकर शाम तक सोने तक तुम्हें हर चौराहे पर औरत चाहिए। ऑफिस में औरत चाहिए तुमको, होटल में औरत चाहिए तुमको, फ्लाइट में औरत चाहिए तुमको, हर जगह तुमको औरत चाहिए। और ये कौन? दूसरों की माँ बहन चाहिए तुमको। और इस्लाम तो कहता है कि भाई मरने के बाद तुमको बहत्तर मिलेगा। देखिए फितरी ख्वाहिश है ना इंसान की, इसी दुनिया में इंसान की फितरी ख्वाहिश है। वो चाहता है कि औरत हर जगह हमारे साथ रहे, कई औरतें उसके साथ रहें। तो इसका अगर कोई जायज रास्ता अल्लाह ताला बताता है कि मरने के बाद तुम्हारी ये ख्वाहिश पूरी हो सकती है, जैसा कि पहले बात आई है, तो इसमें क्या बुराई है? ये फितरी ख्वाहिश है और अल्लाह ताला बताना चाहता है कि अगर इस दुनिया में तुम्हारी ये ख्वाहिश पूरी नहीं हो सकती है तो आखिरत में तुम्हारी ख्वाहिश पूरी हो सकती है। तो आखिरत के लिए कुछ नेक काम करो, यानी ये तुम्हें चाहिए तो इसके लिए तुम कुछ नेक अमाल करो और आखिरत में तुमको इसका सिला मिलेगा।
कुरान और हदीस में जो हूर मिलने का जिक्र है वो किसके लिए है? वो नेक लोगों के लिए है, जो नेकी करेंगे, ईमान के साथ अमल करेंगे, अच्छे काम करेंगे, जन्नत जाएंगे, ऐसे लोगों को हूर मिलने की बात है कि ये जो आखिरत का घर है यानी जन्नत, हमने उन लोगों के लिए बनाया है जो जमीन में बड़प्पन नहीं चाहते, ना जमीन में फसाद चाहते। आतंकवाद क्या है? फसाद। जो फसाद आतंकवाद चाहते हैं उनके लिए जन्नत है ही नहीं, हूर मिलना दूर की बात, उनके लिए जन्नत ही नहीं है। जो एक नॉन मुस्लिम को का कत्ल करता है जो मुस्लिम कंट्री में रहता है, यानी कि ये दो के अंदर नॉन मुस्लिम्स की बात हो रही है, मैं एक मिसाल के तौर पर आपके सामने पेश कर रहा हूं। तो क्या दिया हुआ है? लम यरा राइहतल जन्ना, उसे जन्नत की खुशबू भी नहीं मिलेगी, और जन्नत की खुशबू तो इस इस फासले से मिलती है। तो यहां पर वो बलून की में से हवा निकल जाती है। कौन सा बलून? जो प्रोपेगेंडा चल रहा है कि जो आतंकवादी को हूर मिलेगी, आतंकवादी को 72 हूर मिलेगी, आतंकवादी को जन्नत ही नहीं मिलेगी, जन्नत की खुशबू ही नहीं मिलेगी। जन्नत का घर उन लोगों के लिए है ही नहीं जो जमीन में फसाद फैलाते हैं, फसाद फैलाने वालों के लिए नहीं, आतंकवादियों के लिए नहीं है। जन्नत का घर किसके लिए? नेक लोगों के लिए।